वेबसाइट एक एंजिनेरिंग स्टुडेंट के लिए वेबसाइट है जो कि हर एक एंजिनेरिंग स्टुडेंग को हैंड रिटन सिम्लिफाइब मटिजन उसके साथ साथ हर एक टॉपिक के वीडियो और उसकी रेफरेंस बूक प्रोवाइड करता है अगर अभी तक नहींगे तो प्लिस चेक इए उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी लेट सी टुड़ेंस टॉपिक डेटा लिंक लेयर सर्विज डेटा लिंक लेयर फिजिकल लेयर के बाद में आता है ओएसाई रेफरेंस मॉडल में आयो अपको अगर आपको नहीं पता तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली लिए प्लिस चेक इए लेट सी डेटा लिंक लेयर सर्विसे डेटा लिंक लेयर मिली तीन डैप की सर्विस प्रोवाइड कुरता है फिर्स ए अनकोलेज़र कनेक्शनलेस सर्विस हमें जब हम इस मैथड का इस सर्विस में हम डेटा डांसबर कर रहे तब हमें किसी भी टाइप का लॉजिकल क्रियेट करना है और लॉजिकल कनेक्शनलेस सर्विस से इसका अकोलेजमेंट भी नहीं आएगा हमें इस सर्विस में सोर्स मसीन को सोर्स मसीन को जो भी डेटा इ या प्रोब्लेम है या वो डेटा कलेक कर रहा है या नहीं कर रहा है उसके बारे में उसको नहीं पता मैंस source machine को कुछ भी जाने की ज़रूरत नहीं है कि डेटा ट्रांसपर अच्छे से हुआ या नहीं हुआ जो भी data उसने receiver को भेजा उसको मिला या नहीं मिला इसलिए इसमें ना कि connection create करना है ना कि data send का data receive या send का acknowledgement इसमें दोनों नहीं आता अकुलेजेड connection less service इस service में हमें कोई भी logical connection create करना नहीं होता है और logical connection ना करने के बाद हमें कोई अकुलेज़ में भी नहीं होता है जब sender ने data transfer किया तो receiver के पास पहुचा तब receiver उसको अकुलेज़मेंट send करता है अगर receiver ने अकुलेज़मेंट send नहीं किया उस sender को अकुलेज़मेंट receive नहीं हुआ तब थोड़े time के बाद sender को फिर से frame या data retransmit करना होगा इसलिए इस service में यार और unaccolated connection led service ने अकुलेज़मेंट से बाद हमें अकुलेज़मेंट की ज़रूरत पढ़ती है लिट सिप्ष है अलो को इस सर्विस ने यह में पहले लॉजिקल क्रिएक्षन भी करता है और डेटा ट्रशाम Gleich finished भी आना चाहए इसलिए इस सर्विस में पहले सेंडर को connection create की रिकवेस्ट भेजनी पड़ती है उसके बाद रिसीवर ओन वह connection बेजता है उसके बाद ही सेंडर फ्रेम या डेटा जो भी है वो डेटा ट्रांस्मीट करता है और डेटा ट्रांस्मीट करने के बाद सेंडर को वेड करना होता है कि वो डेटा रिसीवर के पास रिसीवर हुआ या नहीं रिसीवर को डेटा रिसीव करने के बाद सेंडर को एक आकुलेटमेंट शेंड करना होता है, जब तक सेंडर के पास रीसीवर सेंडर ने जितनी भी फ्रैम भेज़ी या जितनी ढीटा बेचा भेज शारे डेटा के अकुलेटमेंट नहीं आते तब तक सेंडर को если pop ट यच्टेशं को एक पटेगुलर टाइमाउट के लिए वेत करन करना होगा जब तक वो टाइम आउट खतम हो जाए तो सेंडर को फीड से वो डेटा रे ट्रांस्मिट करना पड़ेगा थैंक यू